दुनिया में कोविट का केश बढ़ रहा है वेशी स्थिती में कल राजस्थान के तीन एमपी ने मुझे पत्र लिखा था कि राजस्थान में पारज जोडो यात्रा में गए हुए कई लोगों को कोविट पोजिटिव पाया गया है हिमा चलक के सनमानिय मुख्यमंत्री जीपा भी पारज जोडो यात्रा में गए थे उसके बाद उसमें भी कोविट पोजिटिव पाया गया और उसको देखते हुए राजस्थान में कोविट ना फेले इस विशय के लिए आप कुछ कारेवाहिक करिए उसको देखते हुए मैंने मिनिस्ट्री में एक्सपर्ड लोगों की रायली बातचित्किया और उसके आधारपा मैंने भारत जोड़ो यात्रा के इंचार्ज कनविनार राहूल जी को एक पत्र लिखा और एक एहलत जी को पत्र लिखा और मैंने कहा कि मुझे इसा पत्र मिला है और इस पत्र में मुझे बताया गया है कि उससे उस यात्रा में भाग लिया हुए कई लोगों को कोविट पोजिट्व पाया गया है तो उसके लिए प्रिकोशन लिया जाए कोविट प्रोटोकॉल का पालन किया जाए लेकिन आज सुबह से मैं देख रहा हूँ जिस तरह से मुझे कोड करके कोविट के संदर में मुझे प्रिशन्स कर रहे है आपने एसी चिठी नहीं लिखनी चाहिए क्यों लिखा वे भारत सरकार का है एक है एक दायत्व है कि देश में कोविट ना फेले देश के सभी नागरिक स्वस्तर है लेकिन कोई खास फैमिली के प्रोटेक्शन में आके एक देश के हेल्थ मिनिस्टर अपना दायत्व आदा करता हूँ कोविट प्रोटोकोल का पालन करके कोविट ना फेले उसके लिए कोई मार्दर्शक सुचना जारी करें तो उसके खिलाब भी प्रश्न उठाना मैं मानता हूँ कि यह मेरे कर्तवियन निर्वहन करने के हम तो प्रदान सेवक की टीम के छोटे से मेंबर है हम खास लोगों को कैसे क्वेशन पूछ सकते यही उसकी मान सीखता हो तो उसका तो मेरे पास कोई जवाब नहीं है